Hello friends, welcome to ABHIPEDIA powered by Abhimanyu IAS. दोस्तों, STATE CIVIL SERVICES EXAM की अगर हम बात करें तो यूपीएससी CIVIL SERVICES का एग्जाम देने वाले बहुत सारे एस्पिरेंट्स होते हैं जो STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम देते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि भारत के किसी भी राज्य का कोई भी ऐसा एस्पिरेंट जो यूपीएससी CIVIL SERVICES के लिए तैयारी कर रहा है और STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम देने वाला है, तो वो सिर्फ अपनी ही नहीं किसी अन्य स्टेट के CIVIL SERVICES का एग्जाम देने के लिए भी एलिजिबल होता है। जी हाँ, भारत के किसी भी राज्य का कोई भी एस्पिरेंट जो CIVIL SERVICES के लिए प्रिपरेशन करता है वो किसी भी राज्य का STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम दे सकता है। चाहे बात करूं अरुणाचल प्रदेश असम से लेके मैं गुजरात राजस्थान तक की, या फिर जम्मू एंड कश्मीर से लेके बात करूं तमिलनाडु आंध्र प्रदेश की, तो किसी भी राज्य का एग्जाम आप दे सकते हैं अगर आप STATE CIVIL SERVICES के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। तो फर्क क्या रहता है? फर्क क्या रहता है? फर्क यहाँ पे रहता है कि हर स्टेट का एक अपना कल्चर है, हर स्टेट का अपना एक लैंग्वेज है। कल्चर की बात करें तो उस स्टेट का जनरल नॉलेज और उस स्टेट का हिस्ट्री, तो उस स्टेट का जीके जनरल नॉलेज आपको आता होना चाहिए और उस स्टेट की लैंग्वेज के बारे में आपको पता होना चाहिए। ये चीज़ें रिक्वायर्ड है। इसके अलावा थोड़ा बहुत पैटर्न में डिफरेंस होता है और कोई भी डिफरेंस नहीं है, बाकी सिलेबस सारा का सारा जीएस का वही रहता है। किसी स्टेट में सीटेट होता है, सी सेट्स होता है, किसी स्टेट में सी सेट नहीं होता है। तो यही थोड़ा सा बहुत डिफरेंस है, बाकी कोई डिफरेंस नहीं रहता। तो अगर आप STATE CIVIL SERVICES के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और यहाँ पे अपना करियर बनाना चाहते हैं तो ABHIPEDIA which is powered by Abhimanyu IAS Chandigarh आपके लिए लेके आया है एक combined course that will help you to crack the state civil services exam of any state. Basically उसके अंदर आपको जनरल स्टडीज, सी सेट के सिलेबस के साथ साथ स्टेट का जो आपका कल्चर होगा वो भी आपको सिखाया जाएगा, जिस भी स्टेट के लिए आप जाना चाहेंगे, जिस भी स्टेट के लिए आप जाना चाहेंगे। ABHIMANU IAS जो कि पिछले 22 सालों से इस फील्ड में काम कर रहा है और मोर देन 1500 सिलेक्शंस दे चुका है in the civil services and state civil services exams. तो आपकी नॉलेज को बढ़ाने के लिए आज मैं एक स्टेट के बारे में इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा, that is GUJARAT CIVIL SERVICES। आज हम बात करेंगे GUJARAT CIVIL SERVICES की कि GUJARAT CIVIL SERVICES में क्या एग्जाम पैटर्न रहता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है, क्या एज पीरियड रहता है, क्या क्वालिफिकेशन का रिक्वायरमेंट, रिक्वायरमेंट रहता है। तो चलिए बढ़ेंगे GUJARAT CIVIL SERVICES की तरफ। तो देखिए, किसी भी स्टेट का जो CIVIL SERVICES का एग्जाम होता है वो उस स्टेट के पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है। तो GUJARAT CIVIL SERVICES का एग्जाम भी कंडक्ट करवाया जाता है GUJARAT PUBLIC सर्विस कमीशन के द्वारा, GUJARAT PUBLIC सर्विस कमीशन के द्वारा उसको कंडक्ट करवाया जाता है। तो हर स्टेट में अपना अपना एक पब्लिक सर्विस कमीशन है जो कि यहाँ पर इस एग्जाम को कंडक्ट करवाने के लिए वर्क करता है। अब बात करेंगे एज लिमिट की। एज लिमिट की अगर हम बात करें तो GUJARAT PUBLIC सर्विस कमीशन के द्वारा GUJARAT CIVIL SERVICES में जो एज रिक्वायर्ड है वो है मिनिमम 20 इयर्स। आपकी एज मिनिमम 20 इयर्स होनी चाहिए और मैक्सिमम 35 ईयर, मैक्सिमम 35 ईयर।
इसके अलावा अगर आपके पास कोई कैटेगरी है, अगर आपके पास कोई कैटेगरी है शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स या बीसी या एक्स सर्विसमैन हैं आप, क्लियर, या पी डब्ल्यू डी, ठीक है, फिजिकली चैलेंज्ड हैं या कुछ भी ऐसा कुछ है, तो आपको कुछ रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल जाएगा, आपको कुछ रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल जाएगा, क्लियर। अदरवाइज जनरल वालों के लिए जो एज है वो है 20 टू 35, 20 टू 35, मिनिमम 20, मैक्सिमम 35। नेक्स्ट बात करेंगे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन के मुताबिक यहाँ पे भारत की किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से आपके पास ग्रेजुएशन की एक डिग्री होनी चाहिए, आपके पास ग्रेजुएशन की एक डिग्री होनी चाहिए। जी हाँ, कई बार GUJARAT PUBLIC सर्विस कमीशन के द्वारा ये क्राइटेरिया भी दे दिया जाता है कि अगर आप फाइनल ईयर में हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप फाइनल सेमेस्टर में हैं, फाइनल सेमेस्टर में हैं, फाइनल ईयर में हैं, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये भी यहाँ पे दे दिया जाता है। अदरवाइज आपके पास ये ग्रेजुएशन का डिग्री होना चाहिए भारत की किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से। नेक्स्ट बात करेंगे एग्जाम पैटर्न की, सिलेक्शन प्रोसेस की। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो there are, you can see first of all prelims का एग्जाम होता है, उसके बाद मेंस का एग्जाम और इंटरव्यू, ठीक है। इंटरव्यू या पर्सनैलिटी टेस्ट हम कुछ भी बोल देते हैं, ठीक है। बेसिकली दो फेज का प्रोसेस रहता है, एक फेज में प्रीलिम्स का एग्जाम और एक फेज में यहाँ पे मेंस और पर्सनैलिटी टेस्ट, यानी कि रिटन एग्जामिनेशन प्लस इंटरव्यू या फिर पर्सनैलिटी टेस्ट हम बोल देते हैं। तो सबसे पहले प्रीलिम्स का एग्जाम होता है। प्रीलिम्स जो कि सिर्फ स्क्रीनिंग के लिए होता है, स्क्रीनिंग बोले तो सिर्फ पासिंग के लिए, यानी कि ये आपको सिर्फ मेंस तक लेके जाएगा, आपको सिर्फ मेंस तक लेके जाएगा, उसके बाद इसका कोई रोल नहीं है। यानी कि फाइनल सिलेक्शन में मेन प्रीलिम्स के मार्क्स काउंट नहीं होते, फाइनल सिलेक्शन में प्रीलिम्स के जो मार्क्स हैं उनको काउंट नहीं किया जाता। तो दो पेपर होते हैं यहाँ पर प्रीलिम्स के अंदर, एक जनरल स्टडीज 1, जनरल स्टडीज 2, ठीक है। पेपर 1 जनरल स्टडीज 200 नंबर का होता है, 2 घंटे मिलेंगे, 2 घंटे का समय मिलता है, क्लियर। ऑब्जेक्टिव टाइप एमसीक्यूज आएंगे, objective type multiple choice questions आपसे पूछे जाएंगे। उसके बाद जनरल स्टडीज 2 है, उसमें भी सेम 200 नंबर का है, 2 घंटे की ही ड्यूरेशन इसकी रहेगी, 2 घंटे बोले 120 मिनट्स यहाँ पे आपको मिलेंगे दोनों ही पेपर में, 120 120 मिनट्स, ठीक है, दो दो घंटे दोनों के लिए मिलेंगे, दोनों पेपर एक ही दिन कंडक्ट करवाए जाते हैं। तो ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, ठीक है, दैट इज प्रीलिम्स। तो प्रीलिम्स को अगर आप क्रैक कर लेते हो, प्रीलिम्स को अगर आप क्रैक कर लेते हो, then you are eligible for the mains, तब आप मेंस के लिए एलिजिबल हो, तब आप मेंस के लिए एलिजिबल हो, ठीक है। तो मेंस अगर आप देते हो तो मेंस 900 मार्क्स का रहता है, मेंस जो आपका होगा वो टोटल 900 मार्क्स का रहता है, 150 150 मार्क्स के टोटल 6 पेपर होते हैं इसके अंदर, और हर पेपर का ड्यूरेशन 3 घंटे का रहता है। Every paper will be of 3 hours each, clear. सबसे पहले गुजराती लैंग्वेज का आपका पेपर होगा 150 मार्क्स का, पेपर 1। उसके बाद पेपर 2 होगा इंग्लिश लैंग्वेज का 150 मार्क्स का। उसके बाद एसे का एग्जाम होगा पेपर 3, जिसको हम बोलते हैं 150 मार्क्स अगेन। उसके बाद जनरल स्टडीज के आपके 3 पेपर होंगे, G S 1, G S 2, G S 3, 150 marks each. तो टोटल अगर मैं काउंट करूं, 6 एग्जाम है, 6 पेपर आपको देने हैं मेंस के अंदर, डेढ़ डेढ़ सौ नंबर के 150 150 मार्क्स के हैं, ठीक है, 150 नंबर के ईच है। और अगर हम देखेंगे तो टोटल ये 900 मार्क्स का आपका हो जाएगा मेंस, टोटल 900 नंबर का आपका मेंस हो जाएगा, टोटल 900 मार्क्स का आपका मेंस हो जाएगा।
तो जितनी भी वैकेंसी आती हैं तीन गुना बच्चे इंटरव्यू के लिए चूज किए जाएंगे। जितनी भी वैकेंसीज यहाँ पे आएंगी तीन गुना बच्चे इंटरव्यू के लिए चूज किए जाएंगे और वो देंगे इंटरव्यू। अब इंटरव्यू की यहाँ पे बात करूँ तो इंटरव्यू यहाँ पे रहेगा हंड्रेड मार्क्स का। इंटरव्यू आपका रहेगा यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स का। नौ सौ नंबर का आपका मेंस था, ठीक है, और हंड्रेड मार्क्स का आपका इंटरव्यू या पर्सनैलिटी टेस्ट। तो जो बच्चा मेंस को क्रैक करेगा वो इंटरव्यू देगा। इंटरव्यू में सौ नंबर में से जो अच्छे मार्क्स लेगा और मेंस के मार्क्स मिला के यहाँ पे फाइनल कट ऑफ निकाला जाएगा। यहाँ पे फाइनल कट ऑफ निकाला जाएगा। तो GUJARAT CIVIL SERVICES की हम बात कर रहे हैं, आपने पैटर्न देखा, इसके लिए आपको गुजराती लैंग्वेज आती होनी चाहिए, गुजरात का जो आपको जनरल नॉलेज है, गुजरात का जो कल्चर है उसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि पेपर के अंदर गुजराती लैंग्वेज का भी एक पेपर है, आपने देखा, ठीक है, गुजराती लैंग्वेज का एक पेपर है, तो आपको गुजराती आती होनी चाहिए। और उसके अलावा गुजरात का कल्चर वगैरह आपको पेपर के अंदर पूछा जाएगा, आपको एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा। तो आपको ये सब कवर करवाने के लिए और बाकी का सारा जीएस स्टेट, जीएस या सी सेट का सिलेबस हो सब कुछ कवर करवाने के लिए ABHIPEDIA which is powered by Abhimanyu IAS Chandigarh आपके लिए लेके आया है एक combined state civil services exam preparation course which will help you to crack the state civil services exam of the Gujarat as well as the another states also. क्योंकि ABHIMANU IAS पिछले 22 सालों से इस फील्ड में काम कर रहा है और मोर देन 1500 सिलेक्शंस दे चुका है in the state civil services और CIVIL SERVICES EXAM. हम पीसीएस में, एचसीएस में, एचएएस में, यानी कि पंजाब CIVIL SERVICES में, हरियाणा CIVIL SERVICES में, हिमाचल प्रदेश एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में टॉप रैंकर प्रोड्यूस कर चुके हैं। Number one, number two top rankers यहाँ पे हमने प्रोड्यूस किए हैं, that is by the ABHIPEDIA which is Abhimanyu IAS. And now this course, तो अब हम आपके लिए एक कोर्स लेके आए हैं which will help you to crack the state civil services exam. तो छः महीने का इस कोर्स का ड्यूरेशन है, सिक्स मंथ का ड्यूरेशन है, पूरा का पूरा कवर करवा दिया जाएगा। एंड जो स्टूडेंट है उनके लिए यहाँ पर ट्वेंटी डेज का फ्री ट्रायल ऑफर भी है। ट्वेंटी डेज का फ्री ट्रायल, इतना फ्री ट्रायल ऑफर आपको कहीं नहीं मिलने वाला। बीस दिन पढ़ाई कीजिए फ्री में और उसके बाद चूज कीजिए। ट्वेंटी डेज फ्री ट्रायल ऑफर आपको मिलता है अभिमन्यु के साथ। And our demo module course of the modern history is going on. And इस कोर्स को देखिए, इस कोर्स को सब्सक्राइब कीजिए, अपने आप को रजिस्टर कर लीजिए। This is a free course of the modern history and join the toppers league of Abhimanyu IAS. Clear? तो that is the module course. इसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फिर भी अगर आपको किसी तरह का प्रॉब्लम आता है, कुछ डाउट रहता है, कुछ समझ में नहीं आया, you can write in the comment section. आप कमेंट सेक्शन में अपना किसी भी तरह का डाउट या प्रॉब्लम पूछ सकते हैं। एंड अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलना है ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहे। एंड कोर्स के रिगार्डिंग आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम आता है तो you can write in the comment section, you can you have to mention in the comment section. And कोर्स का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जाके फ्रीली रजिस्टर करना है खुद को और 20 डेज का फ्री ट्रायल आप ले सकते हैं और module course of modern history आप फ्री में अटेंड भी कर सकते हैं पूरा का पूरा मॉडर्न हिस्ट्री का कोर्स। तो that is it's all for today. Thank you so much, thank you so much. And if you have any kind of doubt, do write in the comment section and don't forget to subscribe our channel and press the bell icon also. Thank you so much.